सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में हाई वोल्टेज ड्रामा देखने के लिए तैयार हो जाए। अरमान और अभीरा की जिंदगी में सब कुछ ठीक हो गया था, लेकिन दादी सा ने बीच में आकर सब कुछ खराब कर दिया। दोनों की शादी नहीं हुई और दादी सा की वापसी पोद्दार हाउस में हो गई। रोहित भी दोबारा से शो में लौट चुका है और अपने भाई अरमान से नाराज है। रोहित को लगता है अरमान ने उसे धोखा दिया है। लेटेस्ट एपिसोड में बड़ा धमाका होने वाला है। ये रिश्ता क्या कहलाता है में दिखाया जाएगा कि दादी सा ने अरमान और अभीरा की जिंदगी में भूचाल ला दिया है। रोहित को वापसी हो गई है और वो पैरालाइज्ड हो गया है। रोहित को ऐसे देख पूरा परिवार काफी भावुक हो जाता है। वहीं अभीरा अरमान और रोहित के रिश्ते को सुधारना चाहती है और उनका बॉन्ड ठीक करना चाहती है। दूसरी तरफ रूही रोहित के वापस आने के बाद पोद्दार हाउस आती उसकी पत्नी बनकर। रूही इस मौके का फायदा उठाकर अरमान को वापस पाना चाहती है। उसे यकीन है कि अरमान के साथ उसका रिश्ता ठीक हो जाएगा। रूही इस बात से खुश है कि दादी सा अरमान और अभीरा की शादी के खिलाफ है और उन्होंने अभीरा को आउट हाउस भेज दिया है। रूही पोद्दार हाउस पर राज करने का प्लान करती है और अरमान के करीब जाने का प्लान बनाती है। उस रोहित की कोई प्रेक नहीं है। वहीं रोहित रूही और अरमान को मिलाने का सोचता है। क्या रोहित अरमान और रूही को मिला पाएगा? क्या अभीरा दोनों भाई के बीच रिश्ता ठीक कर पाएगी? क्या अरमान अभीरा को भूल रूही को अपनाएगा? ये रिश्ता क्या कहलाता है आप स्टार प्लस पर देख सकते हैं।